hello beauties welcome back to my channel i hope you are all doing great so guys आज मैं गरने वाली हूं बहुत ज्यादा useful video and i think इस सारे girls की बहुत ज्यादा problem होती होगी make up remove करना is a tough work and कभी-कभी असा होता है कि हमें बहुत ज्यादा lazy feel होता है आज में लगता है कि आज रहने देते ना बाद में make up remove कर लेंगा फिर ऐसा ही सो जाते हैं ना क्यूंकि मैंना हमेशा make up remove करती हूं cotton pad से and micellar water से मैं बायोडर्मा के micellar water में यूज करती हूं one of my favorite favorite वाला मेरा है लेकिन में बहुत सारी वीडियो में बहुत सारी लग्कियों को मैंने देखा यूज करते वे तो मुझे ना अच्छा लगा कि चलो यार अगर यह अच्छे से वार कर गया ना तो भाई मेरा काम बनगे इतना ताम जाम करने का ज़रूद नहीं है इसली यूज कर सकते हैं तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप लोगो मेरी वीडियो थोड़ी सी अच्छी लेगी तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीच यह है अर्थ रिदम का क्लिंदिंग पैड रियूजबल मेकप रिमूवर और मुझे कुछ इस टाइप की पैकेजिंग में रेसीब हुई है यहां पर मैंसन है लास्ट अप्टू 200 बॉसेज वो मैं कॉर 200 बॉसेज और रिप्लेज अप्टू 300 मेकप और वाइप और वाइप यहां पर डाल दोगी तो आप लोग देख लेना तो बहुत अच्छे पैकेजिंग में आई है अब में इसको उपेन करती हूं अभी तक मैंने इसको यूज नहीं किया है और में जो टू का शेट मिला है और काफी प्यारा श्मिलब कलर है एक है यह ब्राउन एक है पिंक कोई भी हाम नहीं होगा आपके फेस पर आप इसको इजली यूज कर सकते हो काफी सौप सा इसमें दिया गया है अच्छा अब आते हैं कि इसको यूज कैसे करना इसमें आपको क्या डालना है कैसे यूज करना तो इसमें में संता कि आपको कुछ भी नहीं डालना है बस आप आपको इसमें पानी में डिप करना है और सारा पानी इसके उसके कर लेना है दन आप उसको अपने मेकप को रिमोड करोगे किके अभी मैं यूज नहीं की हूँ अभी मैं आपको साथ लाइब यूज करूंगी और देखते हैं क्या होता है वर्ड करता है कि नहीं करता है तो सब कि अगरना अपने लिप पैसे करके रखना है और फाइब सेकंड वेट करना है और आप इसको एजली रिमॉफ कर सकते हूँ माइ गॉद काईज आप देखो मेरे सारा लिप स्टीक एकदम इसली रिमॉफ हो गया अब मैं थोड़ा अपना आई मेकप रिमॉफ करके देखती हूँ ओ माइ गॉद काईज आप देख रहों मेरे फेस का सारा ही मेकप इसमे रिमॉफ कर दिया इसमें मैंने सिस बॉटर से इसको मैंने डिप करके स्क्यूस किया था अब मैंने कोई भी इसमें क्लेंजिंग बाम या फिर मैंने मिसलर बॉटर कुछ भी नहीं डाला अब देख लो मतलब मेरे सारे ही फेस के मेकप रिमॉफ हो गया है अब इसके बाद आपको जो भी करना है क्लेंजिंग तोनिंग और वांट एंड या इन डाट्स इट गाइस मतलब आप देख लो कितनी अच्छी सी वर्ड किया है अगर आपना मतलब अलग-अलग मिसलर बॉटर लेते हो एंड आप कॉटन पैड लेते हो आपके पास यह होने ही होने चाहिए आपके टूके पैक्स मिल राएंगे पिंक और ब्राउन कलर के मुझे मिला था इसका लिंक में प्रवाइट कर दूगी लिचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अब मैंना सूझा कि कि का अगर मैं आप लोग सामने ट्राइब करोंगी अन्य मुझे यह टीन से चाहिए पनी करें तो तो मैं में मेकप करी रख की हैई सच में रीमूफ करता एकनी और स्टमी यह बहुत अमेजिंग रोल कि है मतला मुझे बहुत जाधा पसंद आया मैं आप लोगों को भी बोलूँगी कि आप लोग जरूर ये बाई करो काम की चीजे बहुत योस्फूल है और आपके फेस के लिए भी पुखाथ अच्छा है। बहुत जादा आपके ताम जाम नहीं करना है। तो I hope आपको आज का वीडियो बहुत जादा यहल्फु लगा ऊब हाँगा वीडियो को लाइक कर दो चल्लोंको सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही अच्छी ची वीडियोज में आपनों के लिए लाते रहूँगी बहुत जल्द में आपके लिए बहुत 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 इंट्रस्टिंग वीडियो लाने वाली हूँ तो stay tuned and चैनलों को subscribe करके रखना and bell icon को दबाके रखना मिल तुम फिर आपसे next video में तब तक लिए guys bye bye love you all take care